हेलो डियर स्टूडेंट, आप लोग को मेरे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। जैसा कि आप लोग को यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिख रहे हैं, ये वेरी वेरी important questions, ठीक है, ये वेरी वेरी important questions हैं जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं। ये हम लोग का ये एग्ज़ाम के व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है, जो मिला जुला हर एक चैप्टर का हम लोग का कुछ क्वेश्चंस जो हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि ये जो दिख रहा है कि ये जो 21 जो क्वेश्चंस हैं, यहाँ पे बोला किया जा रहा है कि टॉलविन जो है वो हम लोग का अगर क्लोरिनेशन कराते हैं इन द प्रेजेंस ऑफ यहाँ पे एच न्यू, तो यहाँ पे ए क्या होगा, ए हम लोग का यहाँ पे क्या बनेगा, तो टॉलविन, टॉलविन का हम लोग का फॉर्मूला क्या होता है, तो ये जो है हम लोग का टॉलविन का फॉर्मूला होता है, और टॉलविन में हम लोग का सी एच थ्री, और इसको जब क्लोरिनेशन कराते हैं, यहाँ पे क्लोरिनेशन कराते हैं ये सनलाइट के प्रेजेंस में, तो ये डायरेक्ट अटैक करता है कहाँ पे, इस पोजीशन में, और ये हम लोग का क्या बन जाता है, ये हम लोग का बन जाता है सी एच टू और यहाँ पे सी एल और यहाँ पे एच सी एल बन के बाहर आ जाता है। तो ये कहलाता है बेंजाइल क्लोराइड, और बेंजाइल क्लोराइड हम लोग का यहाँ पे दिख ही नहीं रहा है, तो हम लोग का आंसर क्या हो जाएगा, डी, है ना। तो यहाँ पे हम लोग का आंसर डी हो जाएगा। अब नेक्स्ट जो आता है हम लोग का, which of the following is a not a method of refining of metals. यहाँ पे बोला क्या जा रहा है कि रिफाइनिंग ऑफ मेटल्स का जो मेथड है इनमें से कौन नहीं है। तो जो मेटल का रिफाइनिंग जब करते हैं तो हम लोग का इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस से, पॉलिन प्रोसेस से एंड लिक्विफेशन, लिक्विएशन प्रोसेस से होता है, लेकिन यहाँ पे स्मेल्टिंग प्रोसेस से नहीं होता है। तो हम लोग का यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, not a method of refining of metal. तो ये हम लोग का सही आंसर सेकेंड हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग का यहाँ पे बोला क्या जा रहा है कि H two plus C L two, यहाँ पे एच न्यू है ना, तो हम लोग का एच सी एल गैस बनेगा। ये याद रखना है दोस्तों कि यहाँ पे order of, order of all photochemical reaction जो है वो जीरो के बराबर होता है, ठीक है। जितना भी ऑर्डर ऑफ फोटोकेमिकल रिएक्शन होगा, जैसे हम लोग बोलते हैं कि क्लास में हम लोग जो प्रकाश संश्लेषण कराते हैं तो वो कौन सा अभिक्रिया होगा, तो ये जितना भी, जैसे हम लोग यहाँ भी देखें कि सनलाइट के प्रेजेंस में हुआ तो यहाँ पे भी हम लोग का क्या होगा, ये जीरो ऑर्डर हो जाएगा। तो ये जितना भी हम लोग का फोटोकेमिकल रिएक्शन होगा सभी जीरो ऑर्डर रिएक्शन होगा। नेक्स्ट हम लोग का क्या बोला जा रहा है कि ये आर्गन है, ये three D eight four S two, Is correct electronic configuration of which transition metal. यहाँ पे बोला जा रहा है कि आर्गन, यहाँ पे थ्री डी, ये आर्गन का एटॉमिक नंबर कितना होता है तो 18 होता है, 18 और यहाँ पे 8 और प्लस 2, तो हम लोग का टोटल कितना हो गया 28। तो 28 एटॉमिक नंबर इनमें से किसका होगा, तो हम लोग सही इसका क्या बोलेंगे, निकेल। ठीक है, अब नेक्स्ट हम लोग का आता है 25। 25 में क्या है, which of the following is not transition element. इनमें से कौन ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है, तो आयरन है जिसका एटॉमिक नंबर 26 होता है, यहाँ पे कॉपर है ये जिसका एटॉमिक नंबर 29 होता है, यहाँ पे मैंगनीज है, यहाँ पे ट्वे-, ये एटॉमिक नंबर 25 होता है। तो यहाँ पे कैल्शियम जो है इसका लास्ट इलेक्ट्रॉन जो है वो हम लोग का फोर एस टू हो जाता है, इसलिए एस और एस ब्लॉक का हो जाएगा, ये ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं होगा, इसलिए हम लोग बोलेंगे कैल्शियम। नेक्स्ट 26 में आते हैं हम लोग। यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि जब हम लोग फिनॉल को जिंक डस्ट के प्रेजेंस में हीट कराते हैं तो हम लोग का प्रोडक्ट क्या बनेगा। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग का जिंक है, यहाँ पे जिंक के प्रेजेंस में जब फिनॉल को हम लोग रिएक्शन कराते हैं, हीट कराते हैं, तो ये जो जिंक डस्ट है ये जेड एन ओ बन के बाहर आ जाता है और ये हम लोग का क्या बन जाता है, बेंजीन रिंग। और बेंजीन रिंग हम लोग का क्या हो जाएगा, यहाँ पे पहला हम लोग का ऑप्शन बेंजीन है। ठीक है, अब यहाँ पे नेक्स्ट हम लोग का है hydration of propene in the presence of dilute H two S O four gives. यहाँ पे hydration of propene, hydration of propene का मतलब क्या है, यहाँ पे प्रोपीन, प्रोपीन हम लोग अगर लग, यहाँ पे लिखते हैं C H two double bond C H single bond C H three, ठीक है, और इसको हम लोग क्या करते हैं, इसको हाइड्रेशन कराते हैं, that means H two O के साथ रिएक्शन कराते हैं। और यहाँ पे किसके प्रेजेंस में, तो हम लोग का dilute H two S O four, dilute H two S O four. तो हम लोग का ये जो है ये कैसा होगा, एच और ये हम लोग का ओ एच में टूटेगा। तब हम लोग का ये जो नेगेटिव चार्ज है, ये नेगेटिव चार्ज हम लोग का किस पोजीशन में आएगा, तो यहाँ पे मार्कोनिकॉफ्स रूल फॉलो होगा। और मार्कोनिकॉफ्स रूल क्या बोलता है कि जो नेगेटिव चार्ज होते हैं वो ऐसे कार्बन में जाके अटैच होते हैं जिस कार्बन में हाइड्रोजन की संख्या कम हो, और ये हाइड्रोजन हम लोग का क्या हो जाएगा, ये अलग दूसरे कार्बन में चला जाएगा। तो क्या बन जाएगा प्रोडक्ट, सी एच थ्री, यहाँ पे सी एच, यहाँ पे ओ एच, यहाँ पे हम लोग का सी एच थ्री। और इस तरह से हम लोग का क्या बनेगा, ये 2 डिग्री अल्कोहल बनेगा, और 2 डिग्री अल्कोहल हम लोग का यहाँ पे दिख रहा है प्रोपेन टू ऑल।
अब यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि a new carbon carbon bond formation is possible, मतलब एक नया कार्बन कार्बन बॉन्ड जो है फॉर्मेशन कब होगा। तो नया नया कार्बन, ये केनिजारो रिएक्शन क्या कहता है कि जब हम लोग का वैसा एल्डिहाइड जिसमें अल्फा कार्बन प्रेजेंट ना हो तो OH या फिर NaOH के प्रेजेंस में ये हम लोग का क्या होता है, एक रिडक्शन होता है, एक ऑक्सीडेशन होता है। और ऑक्सीडेशन जो होता है हम लोग का क्या बनाता है, पोटासियम सॉल्ट ऑफ कार्बन, और ये हम लोग का potassium salt of carboxylic acid, और दूसरा हम लोग का क्या बनाता है, मिथेनॉल, ठीक है। और यहाँ पे फ्राइडल क्राफ्ट हम लोग देखते हैं तो फ्राइडल क्राफ्ट रिएक्शन हम लोग क्या होता है कि ये बोलता है कि जब हम लोग बेंजीन रिंग या फिर कोई भी क्लोरोबेंजीन या कुछ भी हम लोग रिएक्शन जब कराते हैं तो अल्काइलेशन और एसाइलेशन जब कराते हैं एनहाइड्रस AlCl3, तो यहाँ पे हम लोग का कार्बन और कार्बन दो हम लोग का बॉन्ड बनता है। और यहाँ पे क्या बोलता है कि कार्बन कार्बन न्यू बॉन्ड का फॉर्मेशन किस में होता है, तो कार्बन कार्बन न्यू बॉन्ड का फॉर्मेशन हम लोग का फ्राइडल क्राफ्ट रिएक्शन में होता है। क्लियर है। आगे है हम लोग का क्या, hybridization of nitrogen atom in C H three N H two. यहाँ पे हम लोग को देखना है दोस्तों कि ये जो है हम लोग का सी एच थ्री, यहाँ पे एन, यहाँ पे लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ पे डायरेक्ट कनेक्टेड कितना है बॉन्ड पेयर दो और एक तीन, तीन, और यहाँ पे क्या हो गया लोन पेयर। तो टोटल हम लोग का three bond pair electron and one lone pair of electron, total कितना हो गया, चार हो गया। अब चार हो गया तो ये हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा, एस पी थ्री। तो हम लोग का इसका कितना हो जाएगा एस पी थ्री, जो थ्री नंबर में। फिर दोस्तों यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि when ammonia is reacted with excess of alkyl halide, यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि ammonia is reacted with excess of alkyl halide. यहाँ पे देखते हैं दोस्तों ये जो है अल्काइल हैलाइड, अल्काइल हैलाइड हम लोग किसको बोलते हैं, आर एक्स। और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इसको अमोनिया को एन एच, हम लोग एन एच थ्री को H and N H two लिखेंगे। तो जब ऐसा होगा तो यहाँ पे एच एक्स बन के क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा, और यहाँ पे हम लोग का क्या हो जाएगा, वन डिग्री, क्या बनेगा, वन डिग्री हम लोग का एमाइन। इसी टाइप से अगर इसको हम लगातार करेंगे तो हम लोग को टू डिग्री एमाइन भी बनेगा, थ्री डिग्री भी एमाइन बनेगा। तो हम लोग का ये क्या कहलाएगा, अब मिक्सचर ऑफ ऑल, है ना। तो यहाँ पे हम लोग का ऑल दीज मतलब one degree, two degree and three degree बनेगा। नेक्स्ट है हम लोग का the gas evolve when methyl amine react with nitrous acid. हम लोग का जब मिथाइल एमिन, मिथाइल एमिन किसको बोलते हैं, तो C H three N H two, इसको हम लोग रिएक्शन कराएंगे किसके साथ, तो एन एच एच एन ओ टू के साथ, नाइट्रस एसिड के साथ, तो इसको हम लोग लिखेंगे क्या, एच ओ एन ओ। और जब हम लोग इसको दोनों को रिएक्शन कराएंगे तो ओ एच कहाँ पे, यहाँ पे डायरेक्ट कनेक्ट हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा C H three O H, और ये एन और ये एन क्या बन जाएगा एन टू, और ये जो है हम लोग का एच टू और ओ क्या हो जाएगा एच टू ओ। तो हम लोग का ये जो है डाइनाइट्रोजन का फॉर्मेशन, तो डाइनाइट्रोजन हम लोग का किस में है, ऑप्शन नंबर 2 में। नेक्स्ट हम लोग का क्या है कि which enzyme help is in converting sucrose into glucose and fructose. That means हम लोग का क्या है, ये जो है C twelve H twenty two and O eleven, इसको हम लोग क्या करते हैं, ये एच टू ओ मतलब हाइड्रेशन कराते हैं इन द प्रेजेंस ऑफ, ये जो है हम लोग का इनवर्टेज, यहाँ पे जो है एंजाइम हम लोग का इनवर्टेज, और ये जब बनेगा तो हम लोग का क्या हो जाएगा C six H twelve O six plus C six H twelve O six, और इस तरह से ग्लूकोज और फ्रुक्टोज बनेगा। नेक्स्ट हम लोग का क्या है, carbohydrate are stored in human body as, यहाँ पे क्या हो जाएगा सही आंसर, ग्लाइकोजन। और नेक्स्ट हम लोग का क्या है दोस्तों, rubber is a natural polymer of, ये याद रखना है दोस्तों कि रबर जो है इसका नेचुरल पॉलीमर जो है सिर्फ और सिर्फ आइसोप्रीन होता है। क्या होता है, आइसो, आइसोप्रीन। यहाँ पे क्या हो जाएगा, rubber is natural polymer of isoprene, ठीक है। और each of the following is used as disinfectant, यहाँ पे दोस्तों सोफ्रामाइसिन है, 0.2% फिनॉल है, इक्वानिल है एंड मॉर्फिन है। यहाँ पे अगर फिनॉल रहता या 1% फिनॉल रहता तो हम लोग का ये जो है सही आंसर 1% फिनॉल होता, लेकिन यहाँ पे 0.2% है तो ये एंटीबायोटिक का काम करता है, तो सही आंसर हम लोग का सोफ्रामाइसिन होगा, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से हम लोग का टोटल जो है ये ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन का जो था उसको हम लोग देखें। नेक्स्ट अब जो है वीडियो में हम लोग देखेंगे दोस्तों इसी का शॉर्ट आंसर जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है एग्ज़ाम के भी उससे, ठीक है। तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो का वेट करेंगे। अगर अच्छा लगे तो हमारा ये जो है वीडियो ज़रूर से ज़रूर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब तो ज़रूर करें। Thank you.